नेचर लवर्स, जो पौधा हम आज आपको दिखा रहे हैं ये औषधीय गुणों से भरपूर है, जिसके गुण जानकर आप ताज्जुब में पड़ जाएंगे और इसको यूज करेंगे। इसके common name Adusa, Vasa, Vasaka, Malabar nut आदि नाम हैं, जिन नामों से इसको जाना जाता है। इसे आप देखेंगे तो ताज्जुब में पड़ जाएंगे। इसका botanical name Adhatoda vasica, family Acanthaceae है, जो इसका साइंटिफिक नेम है। आप इस पौधे को देख रहे हैं, ये जंगलों में ऐसे ही दिखाई दे जाता है। जो ज़मीन खाली पड़ी होती है उस पर ये बहुतायत से पैदा मिलता है। It is used in bronchitis, tuberculosis, lung diseases, blood disorders, heart troubles, sore eye, thirst, asthma, fever, vomiting आदि बीमारियों में इसे यूज किया जाता है। ये आप देख रहे हैं, पहचानने में बड़ा आसान है। इसके लंबे लंबे पत्ते होते हैं जिनके मार्जिन इकसार होते हैं। Used as antibacterial, anti inflammatory and anti microbial के रूप में इसको यूज किया जाता है। ये आप देख रहे हैं, इस पर सफ़ेद सफ़ेद फूल आते हैं, वाइट कलर के फ्लावर आते हैं जिस पर लाल लाल सी धारियाँ भी होती हैं कभी-कभी। ये आप देख लीजिए, इसे पहचान लीजिए अच्छी तरह से। इसको अगर आपने पहचान लिया तो बहुत सी बीमारियों से निजात पा जाएंगे। It normalise cough and pitta and improve your health. इसे आप प्रयोग करेंगे तो आप बहुत सी बीमारियों से निजात पाएंगे और इसे प्रयोग करने का बड़ा आसान तरीका है। इसके एक या दो पत्तों को आप सुबह-सुबह खाइए या शाम को खाइए, दिन में एक बार खाइए अगर आप बीमार नहीं हैं। और अगर बीमार हैं तो सुबह शाम दो बार इसका एक से दो पत्ते तक आप खाइए। ये पत्ता खाने में थोड़ा कसैला होता है, एस्ट्रिंजेंट होता है, पंजेंट होता है, थोड़ा सा कड़वा सा भी लगता है, लेकिन औषधीय गुणों से भरपूर है। It is pungent and astringent in taste. तो आप इसे खाएंगे तो बहुत सारी बीमारियों से निजात पाएंगे। शरीर से नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ को बाहर निकालता है। इसके पत्तों और जड़ों का काढ़ा बनाकर अगर आप पिएंगे तो खाज, खुजली और हर प्रकार के चर्म रोगों से छुट्टी पाएंगे, सारे चर्म रोग दूर हो जाएंगे। It draws all cough that is accumulated in lungs.
इसके सूखे पत्तों को चिलम में रखकर पीने से दमा, श्वास का दौरा दूर हो जाता है। इसके पत्तों या जड़ों को खूब चटनी की तरह पीसकर दुखती आँखों पर अगर लेप करेंगे तो वह ठीक हो जाती हैं। इसकी पुलटिस बना कर के अगर घावों पर लगाएंगे तो गंदे से गंदे घाव, यहाँ तक कि नासूर तक को ये ठीक कर देता है। इसके पत्तों को जल में रखने से जल कभी ख़राब नहीं होता है, कीड़ों से मुक्त रहता है। ये आप देख रहे हैं, इसे प्रयोग करना बड़ा आसान है। रक्त पित्त में इसका स्वरस मधु के साथ देते हैं। इसके फूलों का गुलकंद भी बनाया जाता है, जिसे श्वास और दमे में प्रयोग किया जाता है। तो इसे आप प्रयोग करें। प्रयोग करने में बड़ा आसान है। अगर आपको कफ है, श्वास की बीमारी है, टीबी है, या आपको फीवर है, या आपके पीलिया है, कहीं फोड़ा फुंसी निकला है, मुंह में घाव हो रखे हैं, या आपके अल्सर्स हैं, या इंटरनल और एक्सटर्नल ब्लीडिंग है, या मसूड़ों में से पीप जाता है, मवाद निकलता है, उसमें सब में इसको आप प्रयोग कर सकते हैं। तो ये पौधा अगर आप कहीं देखते हैं तो उखाड़ के ले आइए और अपने घर में लगा लीजिए। ये गमलों में भी हो जाता है, बड़े गमले में इसको लगा सकते हैं, तो आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और अगर ऐसा नहीं करते तो ये आपको सड़कों के किनारे, ज़्यादातर ये रेलवे लाइन के आसपास दिखाई देता है, जहाँ अनयूज्ड ग्राउंड होती है, जो ज़मीन यूज में नहीं होती उस पर ये होता हो जाता है और बड़ा अच्छा खड़ा रहता है। ये बारह मास मिलता है, हमेशा मिलता है। तो इसको आप प्रयोग करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें ताकि ये जानकारी दूसरों तक पहुंच जाए। Thank you very much.